ये तो तय हो गया कि बीकेसी मैदान पर जा रहे हैं एकनाथ शिंदे। शिवाजी पार्क को लेकर मामला फंसा हुआ है। शिवाजी पार्क ना उद्धव को मिलता दिख रहा है ना एकनाथ शिंदे को। एकनाथ शिंदे ने अपनी रैली की व्यवस्था अलग से कर ली है, लेकिन एक बात साफ है, दशहरे पर जो शिव सैनिकों को संबोधित करेगा वो शिवसेना की असली ताकत को अपने पास रखने में कामयाब होगा। लिहाजा अब सवाल ये उठता है कि जब ये स्पष्ट हो गया है कि एकनाथ शिंदे बीकेसी में अपनी रैली करने जा रहे हैं तो उद्धव ठाकरे ऐसे में क्या करेंगे? उद्धव ठाकरे ने शिवाजी पार्क में होने वाली रैली को लेकर जो कुछ कहा है वो सुनने जैसा इससे स्पष्ट होता है कि वो शिवाजी पार्क में रैली करने को लेकर जिद पर अड़ गए हैं। मुंबई के शिवाजी पार्क में रैली पर जारी सियासी घमासान अब थमने का नाम नहीं ले रहा है, बल्कि और आगे बढ़ता दिख रहा है। रोज अलग-अलग दावे हो रहे हैं, आरोप भी लगाए जा रहे हैं, लेकिन शिवाजी पार्क में शिवसेना रैली करने के लिए जिद पर अड़ गई है और यही कारण है कि अब शिवसेना और बीएमसी के बीच में जबरदस्त तनातनी देखने को मिल रही है, क्योंकि अल्टीमेटली बीएमसी को ही ये इजाज़त देनी है। और ये भी ध्यान रखिए, बीएमसी पर काबिज कौन है? शिवसेना ही काबिज है, लेकिन शिवसेना असली कौन सी है? उद्धव ठाकरे के पास भी शिवसेना है, एकनाथ शिंदे के पास भी शिवसेना है, तो लिहाजा इन दोनों के बीच में रस्साकशी है और बीएमसी में अभी ताकत तो देखने को मिल रही है एकनाथ शिंदे की, कोई टकराव ना हो लिहाजा खुद बीकेसी में रैली करने चले गए, उन्होंने यहाँ दावेदारी ही छोड़ दी है, लेकिन रैली नहीं करने देंगे उद्धव ठाकरे को भी, ये बात भी साफ होती दिख रही है। दरअसल दशहरा रैली को लेकर शिवसेना के उद्धव ठाकरे और एकनाथ शिंदे गुट के आवेदनों पर तकरीबन एक महीने से बीएमसी ने कोई फैसला नहीं लिया है। ऐसे में ठाकरे गुट ने ऐतिहासिक शिवाजी पार्क में दशहरा रैली को सुनिश्चित करने के लिए अब दो तरफा योजना बनाई है। अगर बीएमसी शिवसेना का आवेदन रद्द करती है या विलंब करती है तो ठाकरे गुट बॉम्बे हाईकोर्ट का रुख कर सकता है। वहीं दूसरी तरफ योजना ये भी है कि बिना इजाजत के जबरदस्ती शिवाजी पार्क में घुसा जाए और रैली की जाए। आपको बता दें कि उद्धव ठाकरे के साथ सेना भवन में मीटिंग के बाद पार्टी के एक वरिष्ठ पदाधिकारी ने बताया, हमने 22 अगस्त को शिवाजी पार्क में रैली के लिए आवेदन किया था और तब से एक महीना होने को आ रहा है। बीएमसी ने शुरुआत में दावा किया कि आवेदन को गणपति उत्सव के बाद देखा जाएगा, लेकिन उसे खत्म हुए 10 दिन हो चुके हैं, अब तक कोई फैसला नहीं लिया गया है। ये कुछ और नहीं बल्कि देरी करने की एक साजिश है। हम जल्द ही हाईकोर्ट जाएंगे। अगर आवेदन रद्द होता है या जानबूझकर देरी की जाती है तो हम इसके लिए आगे की कार्रवाई करेंगे। शिवाजी पार्क में शिवसेना की वार्षिक दशहरा रैली को लेकर राजनीति और गर्माती जा रही है। उद्धव ठाकरे गुट की तरफ से सांसद विनायक राउत ने 22 अगस्त को बीएमसी की इजाजत मांगी थी, जबकि सीएम एकनाथ शिंदे गुट की तरफ से माहिम से विधायक सदा सरवणकर ने 30 अगस्त को आवेदन किया था। दूसरी ओर बीएमसी ने दोनों आवेदनों पर अपनी कानूनी विभाग से राय मांगी। वरिष्ठ निकाय अधिकारियों का कहना है कि बीएमसी के जी नॉर्थ वार्ड से एक फैक्चुअल रिपोर्ट मांगी गई। इसमें यह देखा जाएगा कि पिछली दशहरा रैलियों के लिए किस तरह इजाजत दी गई थी। जी नॉर्थ वार्ड के अंतर्गत ही शिवाजी पार्क आता है। वरिष्ठ अधिकारी ने बताया कि दोनों में से किस गुट को रैली की इजाजत मिलनी चाहिए, इस पर इस हफ्ते विचार किया जा सकता है। हालांकि अभी तक कोई फैसला होता दिखाई नहीं दे रहा है। और जिस तरह से एकनाथ शिंदे ने बीकेसी की में रैली करने की इजाज़त हासिल कर ली है, उससे ये तय हो गया है कि शिवाजी पार्क पर वो दावेदारी छोड़ रहे हैं, लेकिन वो शिवाजी पार्क में रैली करने की इजाज़त उद्धव ठाकरे को भी नहीं मिलने देंगे। उनकी दावेदारी उन्होंने वहां भी ठोक रखी है। यानी दोनों में से अगर किसी को भी मिलना है तो आमना सामना होना ही होना है, या फिर दोनों में से किसी को भी इजाज़त ना मिले, ये भी एक संभावना है। यदि ऐसा होता है तो हाईकोर्ट का रुख करेंगे उद्धव ठाकरे, या वो ये तक कह रहे हैं कि अगर कुछ नहीं हुआ तो ज़बरदस्ती रैली की जाएगी शिवाजी पार्क में। शिवाजी पार्क के साथ शिवसेना का गहरा इतिहास जुड़ा हुआ है। बाला साहब ठाकरे के तमाम जितने भी भाषण आप सुनते हैं इसी शिवाजी पार्क से दिए गए हैं। शिवाजी पार्क और शिव सैनिकों के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण समय होता है दशहरा रैली का। ये समय होता है अपनी ताकत दिखाने का। क्या शिव सैनिक अब भी उद्धव ठाकरे के पीछे खड़े हैं? ये बात भी स्पष्ट हो जाएगी इस रैली में। या फिर एकनाथ शिंदे बीकेसी में अपनी रैली को ज़्यादा बड़ा करके दिखाएंगे। पहली बात तो यह कि क्या उद्धव ठाकरे को रैली करने की इजाज़त मिल भी पाती है या नहीं मिलती है, बहुत बड़ा सवाल है। और जो अधिकार, जिन अधिकारियों से बात हो रही है, सोर्सेस के हवाले से खबर आ रही है, उनका कहना है कि एक और बीएमसी पहले आओ पहले पाओ की नीति के तहत उद्धव कैंप को रैली की इजाज़त देने पर विचार कर रही थी। वहीं दूसरी ओर यह भी कहा जा रहा है कि सेना के स्थानीय विधायक को इजाज़त मिलनी चाहिए, जिसने पूर्व में दशहरा रैली के लिए सफलतापूर्वक आवेदन किया था। इस मामले में सदा सरवणकर विधायक हैं जो शिंदे गुट से जुड़े हुए हैं। शिंदे गुट ने बांद्रा कुर्ला परिसर में एमएमआरडीए मैदान के लिए भी आवेदन किया था। एमएमआरडीए ने शिंदे गुट को दशहरा रैली के लिए अपनी मंजूरी दे दी, जबकि ठाकरे गुट के आवेदन को यह कहते हुए ठुकरा दिया कि जिस भूखंड के लिए उसने इजाजत मांगी उसे पहले ही लिया जा चुका है। शिवसेना के सांसद और प्रवक्ता अरविंद सावंत ने कहा कि शिंदे समूह को बीकेसी के एमएमआरडीए मैदान में रैली करने की अनुमति देते समय पहले आओ पहले पाओ के सिद्धांत को लागू किया गया। सावंत ने कहा, अब हमारे लिए शिवाजी पार्क में रैली की अनुमति आसान होगी। ये बहुत महत्वपूर्ण चीज है। उन्होंने पहले आवेदन किया, पहले मिल गया। शिवाजी पार्क के लिए उद्धव ठाकरे गुट ने पहले आवेदन किया है, तो कायदे से उनको नियम के अनुसार ये मौका मिलना चाहिए, लेकिन पेच फंसा हुआ है, उनके आवेदन पर कोई कार्रवाई हो नहीं रही है। शिंदे गुट को पहले आओ पहले पाओ के आधार पर अनुमति मिली, शिवाजी पार्क के संदर्भ में भी यही सिद्धांत लागू होना चाहिए, उद्धव ठाकरे गुट अब ये कह रहा है। एमएमआरडीए मैदान पूर्व मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे के निजी आवास मातोश्री से मामूली दूरी पर है। अरविंद सावंत ने कहा, इस तरह की राजनीति महाराष्ट्र का कल्चर बन गई है। बाला साहेब के बाद सिर्फ उद्धव ठाकरे ही यहां रैली को संबोधित कर चुके थे या करते रहे हैं। अभी भी वक्त है और हमें भरोसा है कि हमें इजाजत दी जाएगी। पिछले हफ्ते उद्धव ठाकरे ने फिर दोहराया था कि शिवसेना ही शिवाजी पार्क में दशहरा रैली करेगी, जबकि बागी विधायक भरत गोगावले ने कहा कि अगर उन्हें शिवाजी पार्क नहीं मिला तो वो बीकेसी में रैली करेंगे। अब यह स्पष्ट हो गया है कि शिंदे को बीकेसी के एमएमआरडीए मैदान में रैली करने का मौका मिल रहा है। उद्धव की यहाँ पर याचिका पहले आओ पहले पाओ के आधार पर खारिज कर दी गई। लिहाजा शिवाजी पार्क जहां पर पहले एप्लीकेशन उद्धव ठाकरे ने दी है, वो कह रहे हैं कि अब हमें यहाँ मौका मिले, लेकिन यहाँ पर अभी होल्ड कर रखा है फैसले को। बीएमसी ने किसी तरह का फैसला नहीं लिया है। कोई टकराव ना हो, ये बात पहले भी शरद पवार कह चुके हैं।
और शरद पवार का ऐसा लगता है कि बात को मानते हुए टकराव की स्थिति से एकनाथ शिंदे तो पीछे हट गए, लेकिन उद्धव ठाकरे पीछे हटने को तैयार नहीं है। वो कह रहे हैं या तो हाई कोर्ट जाएंगे और अगर जरूरत पड़ी तो जबरदस्ती शिवाजी पार्क में रैली करेंगे।
डाउनलोड करें Amar Ujala ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।